दोस्तों Mutual Funds plan के अंदर अगर हम स्मॉल कैप Mutual Funds की बात करते हैं तो यहाँ पर पिछले एक वीक के अंदर एक बड़ा करेक्शन देखने के लिए मिला है, लेकिन उनमें भी कुछ फंड ऐसे हैं जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा करेक्शन दिखाया है, जबकि कुल इंडेक्स का जो रिटर्न है उससे भी ज़्यादा इन फंडों का रिटर्न नेगेटिव पे रहा है। इससे हमें ये बात समझ आती है कि इन Mutual Funds plan के अंदर रिटर्न भले ही कम हो, लेकिन लॉन्ग टाइम में इनके अंदर पोटेंशियल ग्रोथ ज़्यादा है और अगर आप कम पैसे निवेश करते हैं तो इन प्लानों से आप एक अच्छा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन Mutual Funds के अंदर निवेश करने से पहले आपको ये समझना होगा कि आपको किस Mutual Funds में पैसे को निवेश करके उस पर कितना रिस्क है, क्योंकि अगर आप लार्ज कैप कैटेगरी के फंड पिक करते हैं तो यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क कम हो जाता है, क्योंकि कंपनियों के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ ज़्यादा है और देश की ये बड़ी कंपनीज होती हैं जिनमें पैसे को निवेश किया जाता है। जबकि अगर हम मिड कैप कंपनी की बात करें तो यहाँ पर ये ऐसी कंपनी है जिनके अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आने वाले टाइम में मल्टी बैगर बन सकती हैं और इन कंपनियों का मार्केट कैपिटल काफ़ी बड़ा हो सकता है, क्योंकि कंपनियों की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा तीसरे फंड वो होते हैं दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी के, जो कंपनी अभी बहुत छोटी हैं, जिनके अंदर पोटेंशियल ग्रोथ तो ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि अगर छोटी कंपनीज हैं, अगर वो नहीं चल पाती हैं तो उसमें आपको तगड़ा लॉस भी देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन अगर आप निवेश कर रहे हैं कम पैसे और उसी से आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा करना चाहते हैं तो Mutual Funds में स्मॉल कैप कैटेगरी के जो फंड्स हैं वो काफ़ी बढ़िया रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके भी एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपके लिए एक ऐसा ही फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आप एक लाख पैंतीस हजार रुपए का निवेश कर देते हैं और 19% का रिटर्न, यानी कि बहुत कम रिटर्न है, इतना ही आपको मिल जाता है स्मॉल कैप फंड के अंदर, तो आप उससे करीब ढाई करोड़ रुपए तक फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ये जरूर समझना होगा कि जब भी आप निवेश करते हैं Mutual Funds में lumpsum, तो आपका टारगेट कम से कम 10 से 15 साल का होना चाहिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में Mutual Funds के अंदर करेक्शन आते रहते हैं। आपका नजरिया अगर लंबे टाइम निवेश करने का है तभी आप एक बड़ा फंड बना पाएंगे। आज हम दोस्तों जिस plan की बात कर रहे हैं, अगर हम इसके रिटर्न की बात करते हैं तो दोस्तों ऑल टाइम में इस फंड ने जो रिटर्न है वो दिया है 19.03%, जबकि लास्ट फाइव ईयर का फंड का रिटर्न 35% है, लास्ट थ्री ईयर में 41% और लास्ट वन ईयर में 62% से ज़्यादा रिटर्न है। लेकिन दोस्तों लास्ट वन मंथ में इस फंड ने नेगेटिव में रिटर्न दिया है लगभग सवा चार परसेंट। अगर आप किसी और म्यूचुअल फंड स्मॉल कैप को देखेंगे तो रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा एक परसेंट है। इस फंड ने काफ़ी करेक्शन दिखाया है और फंड है क्वांट का स्मॉल कैप फंड। लेकिन दोस्तों इस plan में आपको 19% का ही रिटर्न मिल जाता है। आप lumpsum एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये निवेश करते हैं यहाँ पर पाँच साल के लिए, तो इससे आप निवेश करके दो लाख बाईस हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और एक लाख सतासी हज़ार का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम 10 साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये निवेश करके आप सात लाख अड़सठ हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें छः लाख तैंतीस हज़ार रुपये का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप 15 साल तक पैसे को निवेश करेंगे तो एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का आप निवेश करके अट्ठारह लाख चौंतीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें सत्रह लाख रुपए का करीब रिटर्न होगा। जबकि 20 साल के अंदर कंपाउंड रिटर्न से आपके पैसे की वैल्यू तैंतालीस लाख सतहत्तर हज़ार की होगी और इसमें बयालीस लाख रुपए से ज़्यादा का रिटर्न। जबकि दोस्तों 25 साल के अंदर अगर आप एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये को निवेश करके छोड़ देते हैं तो दोस्तों इससे आप एक करोड़ चार लाख रुपए का फंड बना सकते हैं और एक करोड़ तीन लाख रुपए का रिटर्न होगा। जबकि दोस्तों 30 साल के अंदर अगर आप एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये को निवेश करके भूल जाते हैं तो इससे आप ढाई करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं और इसमें दो करोड़ सैंतालीस लाख रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पर फंड की बात करेंगे एनएवी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की, तो यह है टू हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़, यानी कि आप जो पैसा निवेश करेंगे और जो भी एनएवी का प्राइस होगा इसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाएगी। जबकि फंड की रेटिंग थ्री है, सत्रह हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए इस फंड का ईएम है, यानी कि इतने पैसे लोगों ने इस plan के अंदर निवेश किए हैं। जबकि यहाँ पर lumpsum आप कम से कम पाँच हज़ार रुपये निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट होता है Mutual Funds के अंदर होल्डिंग। यहाँ पर अगर हम स्टॉक की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो निवेश किया गया है रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर। इसके अलावा जियो फाइनेंशियल सर्विसेज, इसके अलावा बात करें तो Bikaji foods, Adani power, IRB infra, Hindustan copper, national aluminium, HFCL, RBL bank, यानी कि कुल मिलाकर 97 स्टॉक हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। जबकि अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इक्विटी सेक्टर लोकेशन की, तो दोस्तों फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा 17% पैसा, एनर्जी सेक्टर के अंदर 15.8%, अदर सेक्टर के अंदर 19% पैसे को यूज़ किया गया है। जबकि दोस्तों फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो खर्चे की बात करें तो 0.70% है, जबकि Mutual Funds में एलटीसीजी टैक्स 10% होता है एक साल से ज़्यादा, एक लाख से ज़्यादा प्रॉफिट पर। और फंड को मैनेज करें संजीव शर्मा 2019 से, विशव सहगल 2022 और अंकित पांडे 2020 से। लेकिन दोस्तों अगर हम क्वांट म्यूचुअल फंड हाउस की बात करते हैं तो टोटल एसेट के हिसाब से रैंक इंडिया में 34 नंबर पर है। फंड हाउस के पास ईयूएम बासठ हज़ार तीन सौ एक करोड़ रुपए है और फंड हाउस काफ़ी पुराना है, 1996 को स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों इस Mutual Funds plan के अंदर अगर आप lumpsum पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके भी एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन Mutual Funds plan के अंदर आपको शॉर्ट टर्म में करेक्शन जरूर मिलेंगे। अगर आपका नजरिया है लॉन्ग टाइम में निवेश करने का तो Mutual Funds में आपको काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन मिल जाते हैं, जहां पर आप निवेश करके अपने किसी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।